तो भारत के कंपनी शैली के चित्रकारों में RAJA RAVI VERMA का बहुत ही ज़्यादा योगदान माना जाता है। जैसे भारत में तैल चित्रण की परंपरा को शुरू करने का श्रेय RAJA RAVI VERMA को दिया जाता है। रवि वर्मा के द्वारा ही पहली बार लिथोग्राफी प्रेस की स्थापना की जाती है मुंबई के घाटकोपर में अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। रवि वर्मा के कई सारे चित्रों पर उन्हें बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं। एक चित्र जो आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, इस चित्र का शीर्षक है मुल्लाजू चूटिया नायर स्त्री, या इसको हिंदी में अगर कहें तो नायर महिला बालों में चमेली का हार गूंथते हुए। इस चित्र का सौंदर्य आप देख सकते हैं। इस चित्र का इतना आकर्षक सौंदर्य है कि RAJA RAVI VERMA कला के क्षेत्र में अपने आप को कहाँ तक स्थापित कर चुके थे, यह चित्र इस बात की गवाही दे रहा है। साथ ही साथ रवि वर्मा के इस चित्र पर योग्यता प्रमाण, स्वर्ण पदक और गायकवाड़ पदक इनको दिया जा चुका है। कैसर ये हिंद की उपाधि इसी चित्र पर मिली थी इन्हें। साथ ही साथ इसका जो प्रदर्शन किया गया था वो ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में इस चित्र का प्रदर्शन लगाया गया था, इस चित्र की प्रदर्शनी हुई थी। मद्रास में इस चित्र की जो प्रदर्शनी लगाई गई थी तो मद्रास में इसी चित्र पर इन्हें गवर्नर जनरल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये चित्र काफी फेमस चित्र है जो नायर महिला बालों में चमेली का फूल गूंथ रही है।